सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो। स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार wifistudy 2.0 पर। दोस्तों रात के 9 बज चुके हैं और आपका favourite show best 200 plus 6 month current affair show, जिसने न जाने कितने बच्चों को अपने मंजिल तक पहुंचाया है और SSC chsl में भी लगातार झंडे गाड़ते चला जा रहा है। तो दोस्तों कब तक द्वंद संभाला जाए, युद्ध कहां तक टाला जाए, तू भी है राणा का वंशज, चल फेंक जहां तक भाला जाए, और दोनों तरफ लिखा हो भारत, सिक्का वहीं उछाला जाए, दोनों तरफ लिखा हो भारत, सिक्का वहीं उछाला जाए, तू भी है राणा का वंशज, चल फेंक जहां तक भाला जाए। 87.58 मीटर भाला फेंक दिया है, जैवलिन थ्रो कर दिया है दोस्तों हमारे चोपड़ा जी ने, नीरज चोपड़ा, इंडियन आर्मी। 12 साल की उम्र में 87 किलो के ही थे ये जब ये 87 मीटर का जो आज इन्होंने कीर्तिमान रचा है। वजन कम करने के लिए स्टेडियम जाया करते थे और वहां से जैवलिन थ्रो का नशा लग गया। गुड इवनिंग सभी लोगों को, काजल, सूरज, शिवानी, अवधेश, भावेश, सभी लोगों को। और दोस्तों ये कीर्तिमान 125 साल इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी आईओसी का गठन, शुरू में पेरिस में और बाद में लॉजेन स्विट्जरलैंड में। 125 साल में किसी एथलीट ने गोल्ड नहीं जीता भारत में। 2008 में एक गोल्ड अभिनव बिंद्रा ने जरूर जीता था 10 मीटर एयर राइफल पिस्टल में, लेकिन दोस्तों एथलीट ने किसी नहीं जीता था। इसी वजह से चौथे नंबर पे आई थी कभी पीटी उषा जी, कभी मिल्खा सिंह जी। इन लोग का सपना था कोई गोल्ड जीत जाए एथलीट, आज वो सपना पूरा हुआ। हम लोग को भी लगता था यार कोई गोल्ड नहीं जीत रहा है, कोई लड़का नहीं जीत रहा है, तो भाई रवि दहिया सिल्वर जीते और नीरज चोपड़ा ने गोल्ड जीता। तो भाई साहब सोने की चिड़िया, और बहुत गर्व का पल है इस देश की धरती। भाई हर आदमी नाच रहा था, उधर क्रिकेट का मैच चला, सुनील गावस्कर नाच रहे, उधर गृह मंत्री अनिल विज देख रहे थे वो नाच रहे, एक से मेरे घर मेरे पिताजी नाचने लगे। तो भाई साहब ये वो पल है।
ठीक है, ये वो पल है, बहुत मजेदार पल है दोस्तों, बहुत मजेदार पल है। आज ये सब नहीं बताऊंगा कब क्या पढ़ाता हूं। आज सैटरडे है, एंजॉय करो, कल संडे एंजॉय करो। कल 12 बजे दोपहर को वीकली करंट अफेयर की क्लास में आ जाना ऐप पे। ऐप में मुझे फ्री में स्पेशल क्लास दे रहा हूं वीकली करंट अफेयर का। आज भी शाम को 6 बजे लिया, उसका पार्ट 2 कल 12 बजे। ये सब नहीं बताऊंगा आज। कल 12 बजे संडे आ जाना, एकदम नहा धो के बढ़िया से आराम से सो के उठना। कल 12 बजे इसीलिए रखा है क्लास। ऐप पे जिन लोगों ने अभी तक मुझे फॉलो नहीं किया वो फॉलो कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। ठीक है, आज भाई साहब बहुत अच्छा दिन है, बहुत खुशी का दिन है। और भाई बजरंग पुनिया जो क्लोजिंग सेरेमनी पे हमारे ध्वजवाहक होंगे, उन्होंने भी ब्रॉन्ज जीता है और खतरनाक तरीके से हराया है। देखिए यहाँ पे कुमकुम रॉय बता रही है कि पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, मजा आ गया आज, क्या बताया जाए। पीएसआर 10 मेरा कोड है। कहीं भी स्कॉलरशिप टेस्ट या कोई भी देने के लिए अनअकैडमी ऐप को जब आप यूज करते हैं तो कोड बस आपको मेरा याद रखना है PSR10, बाकी सबका कोड भूल जाइए। चालीस हजार कंटेंट, बीस हजार प्रैक्टिस क्वेश्चन है, ये जरूर देखिए दोस्तों। टीचरों के सबकी मेहनत है, तो प्रैक्टिस करोगे तभी आगे बढ़ोगे। ठीक है, बहुत बढ़िया। सभी लोगों ने बैच भी स्टार्ट किए हैं 4 तारीख को। मेरा भी बैच एक आध हफ्ते में शुरू करूंगा मैं, है ना, एक हफ्ते में मैंने भी प्लस बैच, क्योंकि भाई सब्सक्रिप्शन जिन्होंने लिया वो प्लस बैच की डिमांड कर रहे हैं, तो कुछ ना कुछ उसमें हम लोग भी करेंगे, खेलेंगे, है ना। यहाँ पे स्कॉलरशिप टेस्ट जरूर दिया करो। संडे को 10 बजे होता है सुबह, पता नहीं कब भाग्य पलट जाए। अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे ये दो कम से कम 500 रैंक में भी आ गए ना तो 25% स्कॉलरशिप मिल जाएगी। ये air iPod mini, Apple AirPod, JBL speaker, Amazon voucher, rank 1 से 3 आ गया तो भाई एक साल का सब्सक्रिप्शन खर्चे नहीं करना पड़ेगा, ऐसे ही मिल जाएगा। 75% स्कॉलरशिप 4 से 10 वालों के लिए और 11 से 50 50% स्कॉलरशिप, और 500 में तो आ ही जाएगा आदमी 75% स्कॉलरशिप। ठीक है। सूरज कह रहे सर ऐप पर मेरा कमेंट नहीं हो रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है? कंप्लेन करो तुरंत, क्यों नहीं हो रहा है भाई? मेरे सारे जो है कि क्लासेस देखने के लिए मुझे Piyush Singh नाम से भी सर्च कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया ही हुआ है। सारी क्लासेस आपको जुलाई का मंथली करंट अफेयर हो, बैंकिंग की क्लास हो, इकोनॉमिक्स का मुद्रास्फीति पढ़ना हो या वीकली करंट अफेयर पढ़ना हो, बैंकिंग के सारे टॉपिक्स मैंने पढ़ाए हैं। अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको अलग अलग सबके बैच नहीं लेने होते हैं। 24 महीने पहले जिसने पीयूष सर का बैच लिया था वो आज फ्री में पढ़ रहा है, उसको नहीं पता था पीयूष सर आने वाले हैं अनअकैडमी पे, लेकिन मजा ले रहा है वो। तीन सौ पच्चीस रुपए पर मंथ यानी दस रुपए पर डे की कॉस्टिंग है भाई, क्या चाहिए यार, इतना रुपए तो इधर उधर खरीद खींच वो जो देते हैं। जो जितने जो है लौंडे है ना, उन्होंने क्या कमेंट किया मालूम है आज?
केवल जो है नीरज गोल्ड फ्लेक नहीं लाता है, गोल्ड भी लाता है। मतलब देश भर के नीरज लोग जो है गोल्ड फ्लेक लाने वाले, उनके लिए आज बड़े गर्व का पल कि नीरज खाली गोल्ड फ्लेक नहीं लाता, गोल्ड भी लाता है, गोल्ड मेडल भी लाता है। एक से एक कमेंट चल रहा है भाई साहब, हर चीज में मीम्स बना दे रहे हैं। P S R ten code use करोगे ना तो ये भाई साहब दस परसेंट डिस्काउंट दे देंगे, दो सौ तिरानवे रुपए पर मंथ, चार सौ अट्ठासी रुपए पर मंथ, और सस्ता हो जाएगा, और सस्ता हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों अगर दोस्तों आइए पहले हम लोग कल के होमवर्क क्वेश्चन पे बात कर ले। कल मैंने एक होमवर्क क्वेश्चन दिया था कि उस संगठन का नाम बताइए जो अरुण जेटली राष्ट्रीय वित्तीय प्रबंधन संस्थान में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बना रहा है। दोस्तों सेंटर ऑफ एक्सीलेंस अभी देखो नेशनल फॉरेंसिक यूनिवर्सिटी में भी बना था गांधीनगर में, आपको याद होगा, है ना। तो यहां पे अब देखो अरुण जेटली जी की पहले तो ये न्यूज यहां से देखो एक हमें करंट अफेयर मिलता है। N I F M, N I F M National Institute of Financial Management, ये जो संस्थान है इसको अरुण जेटली जी के नाम पे रखा गया। अरुण जेटली जी के नाम पे क्यों रखा गया? ये हमारे देश के फाइनेंस मिनिस्टर थे, इनका निधन हो गया था दोस्तों कैंसर की वजह से। तो अभी देखो दिल्ली यूनिवर्सिटी एक कॉलेज बना रहा है, वो सुषमा स्वराज जी के नाम पे बना रहा है क्योंकि सुषमा स्वराज जी का निधन हुआ। विदेश मंत्रालय का कोई भी इंस्टीट्यूट का नाम पूछे तो सुषमा स्वराज तुक्का मार देना, फाइनेंशियल कोई इंस्टीट्यूट पूछे तो अरुण जेटली तुक्का मार देना। वैसे अरुण जेटली जी के नाम पे फिरोज शाह कोटला जो दिल्ली का जो स्टेडियम है उसका भी नाम रख दिया गया है दोस्तों अरुण जेटली जी के नाम पे, क्योंकि अरुण जेटली जी डीडीसीए के अध्यक्ष थे। अब इनके जो पुत्र हैं, सुपुत्र जो हैं रोहन जेटली, इनको निर्विरोध चुन लिया गया है दिल्ली क्रिकेट एसोसिएशन डीडीसीए का अध्यक्ष, हेड। इन लोग की चांदी है भाई साहब। इन अमित शाह के लड़के एशियन क्रिकेट काउंसिल के अध्यक्ष बन जाते हैं। और फिर यही लोग पूछते हैं कि राहुल, अरे राजीव गांधी ने कौन सा भाला फेंका था कि राजीव गांधी जी के नाम पे खेल रत्न पुरस्कार दिया जाए। भाई राजीव गांधी जी के नाम, अगर राजीव गांधी जी ने हॉकी स्टिक नहीं उठाई थी, भाला नहीं फेंका था, तो नरेंद्र मोदी जी ने भी कौन सा भाला फेंका था कि नरेंद्र मोदी स्टेडियम, अरुण जेटली स्टेडियम जैसा बीसीसीआई के सचिव रोहन जेटली डीडीसीए के हेड बना दिए गए। खैर अपने को क्या है, अपने को एग्जाम निकालने का मतलब है, एग्जाम निकालने पे हम लोग ध्यान दें दोस्तों। तो जब कोई दूसरे पे उंगली उठाता है तो तीन उंगली तो खुद पे उठती है। दोस्तों यहां पे गूगल ने जो है यहां पे क्या बनाया है, सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बना दिया है। यहां पे गूगल की अगर मेरे भाई बात की जाए तो गूगल ने एक फर्मिना केबल बिछाई है, अंडर सी केबल फर्मिना नाम से।
दुनिया की सबसे बड़ी जो है ये अंडर सी केबल है जो नॉर्थ अमेरिका से साउथ अमेरिका तक चला गया है। क्लियर है? अच्छा, वेरी गुड भावेश, बहुत बढ़िया। देखिए ये बता रहे हैं कुछ कॉइन्स भी होते हैं हर स्टूडेंट के पास जो लगाते हैं तो और फ्री सस्ता हो जाता है, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों यहाँ फर्मिना केबल भी गूगल ने शुरू किया है। गूगल ने दोस्तों एक दूसरा क्लाउड रीजन भी शुरू किया है, क्लाउड रीजन भी शुरू किया है गूगल ने एनसीआर में। सेकेंड क्लाउड रीजन एनसीआर में शुरू किया है। फर्स्ट क्लाउड रीजन उसने मुंबई में 2017 में ही शुरू कर दिया था गूगल ने। गूगल के हेड जो है अल्फाबेट के भी हेड है सुंदर पिचाई, ठीक है, सुंदर पिचाई। क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया। तो आइए आगे बढ़ते हैं गूगल पे, और यहाँ पे National Institute of Finance Management NIFM पे बहुत ज्यादा जो है कि हम लोग का वो हो गया, बातें हो गई। अरे दोस्तों यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट आंसर है, सॉरी यहाँ पे गूगल आंसर है ही नहीं, यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट, यहाँ ऑप्शन जो है गलत टिक हो गया है, यहाँ पे ऑप्शन जो है यहाँ पे गलत टिक हो गया है, सी ऑप्शन है माइक्रोसॉफ्ट। और माइक्रोसॉफ्ट के जो मालिक हैं, क्या नाम है उनका, बिल गेट्स, उन्होंने अपनी वाइफ को तलाक दे दिया है। क्या दे दिया है? तलाक दे दिया है। और करीब 26 अरब रुपए के करीब जो है दोस्तों उन्होंने अपनी वाइफ को दिए हैं। तो अमीर आदमी की वाइफ बनने का भी एक फायदा है, अमीर लोगों के वाइफ बनने का भी फायदा है। बिल और मिलिंडा गेट्स 27 साल के बाद तलाक हुआ है। कभी इसी बिल और मिलिंडा गेट्स फाउंडेशन ने खूब दान किया, इतना दान किया कि सदी के दूसरे सबसे बड़े दानवीर बन गए बिल गेट्स। लेकिन इनसे ज्यादा दान किया था हमारे जमशेदजी टाटा ने, जो टाटा के फाउंडर, 102 बिलियन का पूरे सदी में सबसे बड़े दानवीर हैं, सबसे बड़े फिलैंथ्रोपिस्ट हैं, सबसे बड़े परापकारी है जमशेदजी टाटा। भारत के पहले पायलट, उनके नाम से जमशेद नगर टाटा का नगर बसाया है। इंडियन एयरलाइंस के पहले अध्यक्ष, टाटा एयरलाइंस के मालिक, भारत के पहले पायलट जमशेदजी टाटा, ठीक है। तो इतना कभी दान किया था। बिल एंड मिलिंडा गेट्स ने मोदी जी को एक अवार्ड भी दिया था, golden goalkeeper award, global goalkeeper award दिया था मोदी जी को उन्होंने। Bill and Melinda Gates foundation ने एक चेंज मेकर अवार्ड भी दिया था। एक सत्रह साल की लड़की थी पायल जांगीड़, राजस्थान की, उसने अपने बाल विवाह को रोका बारह तेरह साल की उम्र में। और फिर उसने संकल्प लिया कि इस गांव में किसी का बाल विवाह नहीं होने देंगे, मंडप से उठ के भाग गई। उसके बाद उसको मिले नोबेल शांति पुरस्कार विजेता बचपन बचाओ आंदोलन वाले कैलाश सत्यार्थी जी, उनके साथ जुड़ गई। अब उस उस गांव की सभी बच्चियों को पढ़ाती है, लिखाती है, स्कूल भेजती है, किसी का बाल विवाह नहीं होने देती। उसको भी अमेरिका में Bill and Melinda Gates Foundation ने चेंज मेकर अवार्ड दिया था पायल जांगिड़ को। आज वही बिल एंड मेलिंडा गेट्स अलग हो गए शादी के 27 साल बाद। ठीक है, अजीम एच प्रेम जी इस समय विप्रो विप्रो के जो है वो भारत के सबसे बड़े दानवीर हैं। दूसरे नंबर पे एचसीएल कंपनी के शिव नादर जी हैं, फिलैंथ्रोपिस्ट। शिव नादर जी तीसरे नंबर के अमीर आदमी भी हैं अंबानी अदानी के बाद। और शिव नादर जी की कंपनी जो है एचसीएल टेक्नोलॉजी नोएडा वाली, वो बेस्ट एम्प्लॉयर भी है। उसकी जो उनकी जो एचसीएल कंपनी की रोशनी नादर मल्होत्रा है, ये सबसे अमीर महिला भी है, भारत की सबसे अमीर महिला। खैर, अब दोस्तों यहां पे आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। सर पहला क्वेश्चन से जो मैंने एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दी है वो बहुत इंपॉर्टेंट होगी। मेरे एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन को कभी नजरअंदाज मत करना। मैं हल्के फुल्के अंदाज में मजाक में पढ़ाता जरूर हूं, लेकिन बात मेरी सीरियस लेना, मेरी बात सीरियस लेना। जिसने मेरी बातों को मजाक में लिया, मजाक में करता जरूर हूं आपको हल्के फुल्के अंदाज में पढ़ाने के लिए, लेकिन मेरी बातें बड़ी महत्वपूर्ण है, इसलिए जो मैं बोलता हूं वो लिख लेना, क्योंकि जो मैं लिख के लाता हूं वो तो आता है, जो मैं बोलता हूं वो डेफिनेटली आता है। ये राउडी राठौड़ ने नहीं, ये राउडी पीयूष सर ने कहा है। इस बात को नोट करना है, नोट गिनना है तो नोट करना होगा मेरे दोस्त। लर्निंग से ही अर्निंग होगी, सीखा ना बंद तो जीतना बंद। याद रखिएगा दोस्त, नोट करिए, क्योंकि माथा से अच्छा खाता होता है। आज जो बात बोल रहा हूं तीन दिन बाद भूल जाओगे। एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड बहुत इंपॉर्टेंट, एक लाख करोड़ रुपए इसके लिए निकाले गए थे भारत सरकार के द्वारा। इतना बड़ा फंड निकाला गया था एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड के द्वारा। इस एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड स्कीम की जो अवधि है, जो टेन्योर है, वो क्या जो है घोषित किया गया दोस्तों, फटाफट बताइए। तो दोस्तों इसका यहां पे देखा जाए तो 10 साल की ये अवधि है। इसका टेन्योर कितना है, इसका टेन्योर कितना है दोस्तों, 10 साल है। ये बात एग्जाम में पूछी जा सकती है। कृषि इंफ्रास्ट्रक्चर फंड के तहत एक लाख करोड़ रुपए के वित्त पोषण की सुविधा दी गई है। इस योजना के तहत ऋण पर ब्याज में तीन परसेंट की छूट भी प्रदान की जाती है। जैसे कि आपको मैं बताऊं तो किसान क्रेडिट कार्ड में सात परसेंट का ब्याज होता है तीन लाख तक के लोन पे एग्री फार्मर्स लोगों के लिए। जब दोस्त इसमें तुम टाइम से पेमेंट कर देते हो तो तीन परसेंट की छूट मिल जाती है, यानी इफेक्टिव चार परसेंट ही ब्याज पड़ता है।
किसान क्रेडिट कार्ड से एक चीज और याद आई कि एग्रीकल्चर फार्मर्स को जो लोन दिया जाता है कोलेट्रल फ्री लोन, उसकी लिमिट एक लाख से बढ़ा के एक लाख साठ हजार रुपए कर दी गई है, 1.6 लाख रुपीस कर दी गई है कोलेट्रल फ्री लोन का लिमिट। यानी अब जो है बंधक मुक्त लोन किसानों को एक लाख साठ हजार रुपए तक मिल जाएगा। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है, बात समझ में आ रही है? चलो दोस्तों बहुत बढ़िया। इसके बाद दोस्तों एक चीज और याद रखिए कि ए डॉक्टर सुपर जी, आप पहले जो है अपना देखिए कि आप लोग सेलेक्ट क्यों नहीं हो रहे हैं, आप अभी तक सिलेक्शन क्यों नहीं ले पाए, जबकि आप 125 करोड़ आबादी हैं। पहले इस पर ध्यान दीजिए कि आप क्यों नहीं सेलेक्ट हो पा रहे हैं, इसके बाद बात करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों <laughs> डॉक्टर सुपर सब ये ये वो कौम है, डॉक्टर सुपर टाइप के जो लोग हैं, ये वो कौम है जो अपने दुख से दुखी नहीं है, दूसरों के सुख से दुखी हैं। ये बेचारे देखो, दूसरों में जो चीज तुम खोज रहे हो, अपने इंप्रूवमेंट करोगे तो आगे बढ़ोगे, जिंदगी में बहुत आगे बढ़ोगे मेरे भाई। जो है मैं आज एक जो दो हजार सत्रह में नीरज चोपड़ा ने एक ट्वीट किया था, बहुत अच्छा ट्वीट था, वो ट्वीट का स्क्रीनशॉट मैं आज अपने टेलीग्राम पे डालूंगा, उसे देखना, उसे देखना, उससे उसको बड़ा प्रेरणा मिलेगा तुम्हें। वो इंजरी से अभी निकले हैं, इंजरी से अभी निकले हैं, अभी ते, तेईस जुलाई को ये गए थे ना ये लोग, तेरह जुलाई को मोदी जी से इनकी बात हुई है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू। तो इन्होंने जो इंजरी से निकले हैं, इन्होंने कहा है कि हर एथलीट के जीवन में बुरा समय आता है, हर इंसान के जीवन में बुरा समय आता है, और वही बुरा समय ही आपको बेस्ट बनाता है, वही बुरा समय आपको बेस्ट बनाता है। तो दोस्तों यहाँ पे ये हो गया। इसके बाद दोस्तों एक लाख करोड़ रुपए हो गए। ये सब एक एक पॉइंट है दोस्तों, याद रखिएगा। इस साल वर्तमान चालू वित्तीय वर्ष में इस साल दस हजार करोड़ रुपए निकाले गए, अगले तीन सालों में तीस हजार करोड़ रुपए निकाले जाएंगे और दस साल में एक लाख करोड़ निकाल दिए जाएंगे, है ना। हर साल दस दस हजार करोड़ रुपए निकाले जाएंगे तो एक लाख करोड़ हो जाएगा दस साल में। इसकी अवधि क्या है, दो हजार बीस से दो हजार उनतीस, दो हजार बीस में आई थी, दो हजार उनतीस में खत्म हो जाएगी, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। बसंत कह रहे सर मेरा जो भी इंप्रूव हुआ है सब कुछ पीयूष सर की वजह से। अरे नहीं यार, तुम पढ़ रहे हो ये तुम्हारी वजह से, मुझे तो पैसा मिलता है, वर मरे तो मुखिया कन्या, मुझे तो दक्षिणा से मतलब है। मैं तो बस रिजल्ट अच्छा लाऊंगा तो मेरा और पेमेंट बढ़ जाएगा। मुझे फिर कोई कंपनी बुलाएगी, कहेगी हम तुमको सर इतना पेमेंट देंगे, तुम हमारे बच्चों को पढ़ाओ क्योंकि आप सिलेक्शन दे रहे हो। तुम पढ़ रहे हो ये इंपॉर्टेंट है। मेरे क्वेश्चन एग्जाम में फंस रहे हैं, तुम्हारा जी इंप्रूव हो रहा है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है।
इंपॉर्टेंट ये है कि तुम रोज रेगुलर क्लास कर रहे हो बसंत, ये इंपॉर्टेंट है, समझ रहे हैं ना। कालीन भैया वाला डायलॉग याद है ना कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि मुन्ना जो है कि ऐसा है, ये इंपॉर्टेंट है कि मुन्ना मेरा लड़का है, तो बस मेरे सारे जो है स्टूडेंट्स का बढ़िया नंबर आएगा, ऐसा हमें पूर्ण विश्वास है, सरस्वती माँ की कृपा है। बस आ, आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय बीमा कंपनी लिमिटेड NICL द्वारा किस प्रजाति का बीमा किया जा रहा है? किसका बीमा किया जा रहा है? हाँ, CHSL में योजनाओं को बहुत पूछा जा रहा है डेट, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का डेट, अटल पेंशन योजना का डेट, ई संपदा, मतलब योजनाओं के डेट्स याद रखिएगा दोस्तों। एक चीज ये, इंडियन स्पोर्ट फेडरेशन के जो हेड पूछे जा रहे हैं ये, नोबेल प्राइज पूछा जा रहा है ये, ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ गई? क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों यहां पर जो है ये इंश्योरेंस, नेशनल इंश्योरेंस कंपनी, इसका भी वैकेंसी आता है। नेशनल इंश्योरेंस कंपनी एक जनरल इंश्योरेंस कंपनी है। इसने हिमालयी जो याक नहीं होते हैं, बैल की तरह होते हैं, खूब बड़े बड़े से याक है ना, उनका जो है यहाँ पे इंश्योरेंस हुआ है, ठीक है, क्लियर है। देखिए सूचना आयुक्त पूछा था हमारे, ये जो लाडला जी बता रहे हैं कि सूचना आयुक्त को पूछा था कि सूचना आयुक्त कौन है। तो दोस्तों ये हिमालयन याक की बहुत ज्यादा वहां पे हिम जो है पहाड़ी इलाकों में मृत्यु हो जाती है बहुत सारे कारणों से। भारत में अट्ठावन हजार याक हैं, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश, लद्दाख में है, ठीक है, याद रहेगा। चलिए बहुत बढ़िया। सेला सुरंग अरुणाचल प्रदेश में, सिक्किम दोस्तों, सिक्किम बुद्धिस्ट स्टेट, सिक्किम में फिल्म फ्रेंडली स्टेट दोस्तों, सिक्किम में केसर की खेती की जा रही है, हिमाचल प्रदेश में हींग की खेती की जा रही है, ठीक है। हिमाचल प्रदेश हंड्रेड परसेंट एलपीजी वाला स्टेट है दोस्तों। और लद्दाख, लद्दाख में सोकर झील है, बयालीसवां रामसर स्थल। लद्दाख में अभी कौन सा ला है, कौन सा जो है दर्रा है जहां पे बावन किलोमीटर का एक रोड बनाया गया है 19,300 फीट की ऊंचाई पर, दुनिया का सबसे ऊंचा रोड, दूसरा दुनिया का सबसे ऊंचा हेमिस नेशनल पार्क लद्दाख में है, जो सबसे बड़ा नेशनल पार्क है दोस्तों। आइस हॉकी टूर्नामेंट अभी SSC chsl में पूछा था, जो लद्दाख के कारगिल में हुआ था, ठीक है। फर्स्ट हाई कोर्ट पूछा था, तो हाई कोर्ट, हाई कोर्ट तो देखो अगर ये तुक्का भी मारा जाए, अगर मुझे पता नहीं है लेकिन मैं तुक्का मार रहा हूं फर्स्ट हाई कोर्ट का, फर्स्ट हाई कोर्ट, फर्स्ट संग्रहालय, फर्स्ट कुछ भी ऐसा अगर आए तो कलकत्ता टिक मारा जा सकता है। क्यों? क्योंकि ये सारी व्यवस्था अंग्रेजों की बनाई हुई है। अंग्रेजों ने जो पहला कब्जा किया था फोर्ट विलियम, जिसे आज कलकत्ता कहते हो, भारत की राजधानी भी कोलकाता बनाई थी। तो कभी भी अगर अंग्रेजों के जमाने की कोई बात हो रही है, अंग्रेजों के बनाए हुए सिस्टम्स की, तो अगर पहला पूछ ले तो मार सकते हैं, पहला डाकघर, पहला कोर्ट, ऐसा ऐसा तुक्का मारा जा सकता है, है कि नहीं? आरबीआई का पहला हेडक्वार्टर कोलकाता, ऐसा हो सकता है। तो अंग्रेजों ने जो सिस्टम बनाया सबसे पहले कोलकाता में स्टेब्लिश किया, क्योंकि वही उनका गढ़ था, वहीं से वो चल रहे थे। तो भारत की राजधानी भी कलकत्ता थी। वो तो 1911 में जब जॉर्ज फिफ्थ भारत आए, दरबार लगाया गया दोस्तों दिल्ली में। तो पुरानी दिल्ली तो मुगलों की थी, आर्किटेक्ट लुटियंस ने बसाई नई दिल्ली। तो वहां पे देश भर के सभी राजा आए थे जॉर्ज पंचम के आगे सिर झुकाने। तो दोस्तों जॉर्ज फिफ्थ जो है वो आए थे उन्नीस सौ ग्यारह में, जब बंगाल विभाजन रद्द हुआ था। उसके पहले बंगाल को विभाजित कर दिया था धर्म के आधार पे इन लोगों ने, फिर जॉर्ज फिफ्थ ने हटाया। और उसी समय जो है कि नई दिल्ली उन्नीस सौ ग्यारह में शिफ्ट हो जाए, मतलब उन्नीस सौ ग्यारह में ये घोषित हुआ कि अब कलकत्ता से दिल्ली राजधानी शिफ्ट होगी। खैर, निम्नलिखित में से किस कंपनी ने इंडियन एयरफोर्स को आकाश मिसाइलों के निर्माण और आपूर्ति के लिए रक्षा मंत्रालय के साथ चार सौ निन्यानवे करोड़ रुपए का टाई अप किया है? दोस्तों आकाश मिसाइल हो या कोई भी मिसाइल हो, ये बनाता कौन है? परीक्षण डीआरडीओ करता है, ये हम सब लोग को पता है। जो एक जनवरी को इसने अपना तिरसठवां वर्षगांठ मनाया, उन्नीस सौ अट्ठावन में इसकी स्थापना हुई थी। जी सतीश रेड्डी इसके हेड है, जी किशन रेड्डी कल्चरल मिनिस्टर हैं, दोनों में कंफ्यूज मत होना। जी सतीश रेड्डी इसके हेड है, न्यू दिल्ली इसका हेडक्वार्टर है। लेकिन ये परीक्षण करता है उड़ीसा के बालासोर में, उड़ीसा के व्हीलर द्वीप से, जिसका नाम अब मिसाइल मैन अब्दुल कलाम साहब के नाम पे अब्दुल कलाम द्वीप रख दिया गया। लेकिन बनाता कौन है, यहां पे सवाल ये उठता है कि इसे निर्माण कौन करता है, मिसाइल्स को बनाता कौन है? तो भारत डायनेमिक लिमिटेड बनाता है। चाहे आकाश मिसाइल हो, निर्भय मिसाइल हो, कोई भी मिसाइल का आप नाम लीजिए, बनाता कौन है? भारत डायनेमिक्स लिमिटेड बनाता है दोस्तों। हैदराबाद में है ये, हैदराबाद में। क्लियर है? हैदराबाद में अमेजॉन ने अपना दुनिया का सबसे बड़ा कैंपस ओपन किया है अमेजॉन ने। ठीक है, क्लियर है। आकाश एयरलाइंस बनाने जाने Rakesh Jhunjhunwala, very good very good very good, बहुत बढ़िया।
तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे तो बहुत सारी बातें हम लोगों ने कर ली। इसके हेड कौन है? सिद्धार्थ मिश्रा, जो रिटायर्ड हैं, का बीडीएल कोमोडोर सिद्धार्थ मिश्रा इसके हेड हैं, ठीक है। चलिए, फेडरल बैंक के सीएमडी कौन है दोस्तों जिन्हें फिर से नियुक्त किया गया है? और फेडरल बैंक के जो सीएमडी है ना, उन्हें बैंकर ऑफ द ईयर का अवार्ड भी मिला, बैंकर ऑफ द ईयर का अवार्ड भी मिला है दोस्तों, ये भी याद रखेंगे। और ये भी याद रखेंगे मेरे दोस्त कि फेडरल बैंक केरल की बैंक है जिसका हेडक्वार्टर अलुवा कोची में है, कोची केरल में। कोची से याद आया, कोचीन एयरपोर्ट जो है वो भारत का या नहीं दुनिया का ही पहला सोलर पावर से चलने वाला एयरपोर्ट है, जिसे United Nation Environment Programme Nairobi Kenya ने चैंपियन ऑफ द अर्थ का अवार्ड दिया था। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का हेडक्वार्टर नैरोबी में है, इसकी एक शाखा न्यूयॉर्क में भी है जहां यूनाइटेड नेशन का मुख्यालय है। उस शाखा का जो हेड है वो है भारत की लीगिया नोरोन्हा, जो तेरी इंस्टीट्यूट न्यू दिल्ली में काम कर चुकी हैं। The energy and resource institute TERI institute का फुल फॉर्म है, ठीक है। तो दोस्तों इसका आंसर है श्याम श्रीनिवासन। श्याम श्रीनिवासन फेडरल बैंक के फिर से सीएमडी चुने गए हैं। और दोस्तों पहले बैंकों के सीएमडी का जो फुल फॉर्म होता था वो चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर हुआ, लेकिन जब ये क्या कहते हैं घोटाला हुआ बहुत ज्यादा, नीरव मोदी घोटाला, विजय माल्या घोटाला, तो सीएमडी लेवल पे हुआ था। तो देखा गया कि डिसेंट्रलाइजेशन करो पावर का, तो चेयरमैन की एक अलग पोस्ट बना दी गई, नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन, और सीएमडी का नाम रख दिया गया सीईओ एंड एमडी। और यह भी किया गया कि अब इसका अपॉइंटमेंट सरकार नहीं करेगी, आरबीआई का हस्तक्षेप नहीं होगा, बैंक का भी हस्तक्षेप नहीं होगा, एक बैंक बोर्ड ब्यूरो होगा, एक पैनल होगा, ये जो है रिक्रूटमेंट करेगा बैंकों के अपर मैनेजमेंट का, और प्राइवेट कंपनियों से भी उठा उठा करके सरकारी कंपनियों के हेड बनाए जाएंगे। तो बैंक बोर्ड ब्यूरो बैंकों के अपर मैनेजमेंट की नियुक्ति करता है। ये आपका एक static gk और क्वेश्चन मिल गया, ये एक और क्वेश्चन मिल गया, ठीक है, क्लियर है। देखिए पीयूष सर का लाडला बोल रहे हैं कि सर भवानी देवी और रानी रामपाल के बारे में पूछा था। रानी रामपाल महिला टीम की है कैप्टन, और भवानी देवी फेंसर है, पहली तलवारबाज जो ओलंपिक में गई थी, है कि नहीं। रानी रामपाल को पिछले साल राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार भी मिला था, जिसके जिसका नाम अब मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार हो गया, जो खेल का सर्वोच्च पुरस्कार है। 29 अगस्त को हम नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाते हैं मेजर ध्यानचंद जी के बर्थडे पर, जिन्हें हॉकी का जादूगर कहा जाता है। तीन ओलंपिक में उन्होंने हिस्सा लिया था दोस्तों, तीन ओलंपिक में उन्होंने हिस्सा लिया था, 1928, 32 और 36, तीनों में गोल्ड दिलाया था हॉकी को। उसके बाद दोस्तों आए बलबीर सिंह सीनियर, उन्होंने 1948, 52 और 56 में दोस्तों इन्होंने हॉकी को गोल्ड दिलाया। हो गए छह गोल्ड। बलबीर सिंह सीनियर का भी निधन हुआ। बलबीर सिंह सीनियर के नाम फाइनल में छह गोल करने का रिकॉर्ड है जो आज तक कोई नहीं तोड़ पाया। इसके बाद दोस्तों 1980 में हमें गोल्ड मिला हॉकी में, और अब जाके 1900 क्या कहते हैं 2021 में हमें ये 1980 के बाद जाके ब्रॉन्ज मिला। तो सात मेडल तो ऐसे ही दिख रहे हैं हॉकी के हमारे पास। सात पहलवानों ने भी रेसलिंग में दोस्तों मेडल जीता है अभी तक। ये क्वेश्चन भी SSC chsl में पूछ रहा है कि रेसलिंग में अब तक हम कितने मेडल जीत चुके हैं, कितने मेडल हम हॉकी में जीत चुके हैं, ऐसे क्वेश्चन भी पूछ रहा है दोस्तों। तो याद रखिएगा कि अभी हम लोग इस समय 66 पॉइंट नंबर पे थे, 47 पे आ गए हैं, क्योंकि हमने एक गोल्ड जीत लिया है, दो सिल्वर जीत लिया है और तीन ब्रॉन्ज जीत लिया है। ये अभी तक का 125 साल के इतिहास में ओलंपिक में भारत का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है। सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन 125 साल के इतिहास में पहली बार किसी एथलीट ने गोल्ड जीता है, वो है नीरज चोपड़ा, इंडियन आर्मी के। ठीक है, क्लियर है? शिवानी के लिए छह लोगों को, छह लोग को नहीं पांच लोग को मिला था। रोहित शर्मा को मिला था, एम थंगा वेल्लू को मिला था, रानी रामपाल को मिला था, मनिका बत्रा को, बिल्कुल एक दो तीन चार, ठीक है, पांच ही तो हुए, छह कहां हुए? पहाड़ी वाले बाबा कह रहे हैं सर मुझे कोरोना हो गया है, कल एग्जाम था। तुम पहाड़ी पे रह रहे थे, तपस्या कर रहे थे, कोरोना कहां से पहुंच गया वहां पहाड़ी पे? हैं? चलो तो हो गई फेडरल बैंक की बात। एक फेडरल रिजर्व भी है दोस्तों। फेडरल रिजर्व जो है वो अमेरिका का, अमेरिका का क्या है, सेंट्रल बैंक है, जिसकी हेड लीगिया नोरोन्हा बनाएगी। अपना ख्याल रखिए पहाड़ी वाले बाबा, कोरोना हो गया है कोई बात नहीं, मजबूत रखिए इम्यून सिस्टम, योगा कीजिए, काढ़ा पीजिए, खुली हवा में रहिए, ऑक्सीजन और धूप जरूर लीजिए, ठीक है, क्लियर है? मतलब <laughs> लाडला कह रहे कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलते ही गोल्ड आ गया, मतलब कृपा रुकी हुई थी। ये भगवान, निर्मल बाबा के सब फैन है।
निम्नलिखित में से किसे Commonwealth point of light award मिला दोस्तों? कॉमनवेल्थ पॉइंट ऑफ लाइट और कॉमनवेल्थ नेशन का जो मुख्यालय है राष्ट्रमंडल देशों का, इसका मुख्यालय लंदन में है। कहां पे? लंदन में। कॉमनवेल्थ देश किसे कहते हैं दोस्तों? जो ब्रिटेन के कभी गुलाम हुआ करते थे। इसका फिफ्टी फोर्थ मेंबर मालदीव चुना गया, फिफ्टी फोर्थ मेंबर मालदीव चुना गया। अभी मैंने एक स्क्रीनशॉट अपने टेलीग्राम पे डाला था जिसमें मैंने आप लोग को ये बताया था कि लॉ एंट्रेंस टेस्ट में कौन-कौन से पेपर हुए। उसमें देखिए तो एक चीज जो मैं अक्सर आपको बताता था कि नॉर्मल देशों में जब राजदूत भेजे जाते हैं तो उसे एम्बेसडर, उसके घर पे एम्बेसी कहते हैं। लेकिन कॉमनवेल्थ नेशन में जब राजदूत भेजा जाता है तो उसे हाई कमिश्नर कहा जाता है, क्योंकि पहले ब्रिटेन इसे एक देश ही मानता था। तो आज भी वो परंपरा चली आ रही है कि कॉमनवेल्थ नेशन में जब राजदूत भेजा जाता है तो उच्चायुक्त कहा जाता है, हाई कमिश्नर कहा जाता है, उसके घर को उच्चायोग कहते हैं। जैसे पाकिस्तान में भारत उच्चायुक्त भेजता है, पाकिस्तान में भारतीय उच्चायोग है, न कि दूतावास, न कि एम्बेसडर। अमेरिका में जाएगा तो एम्बेसडर कहलाएगा। तो दोस्तों ये क्वेश्चन भी लॉ एंट्रेंस टेस्ट में पूछा, जबकि ये क्वेश्चन इंटरव्यू में पूछा जाता था। तो ऐसा पूछा गया कि किन दो देशों के बीच में उच्चायुक्त नियुक्त होते हैं, तो वो कॉमनवेल्थ नेशंस के बीच में होते हैं। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। तो दोस्तों ऐसे क्वेश्चंस आ रहे हैं SSC में, तो एमटीएस में भी आएंगे, ssc chsl, cgl, SSC MTS, current affair हावी है, हावी रहेगा, क्योंकि कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट का ये रिहर्सल चल रहा है। कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट में बैंक, SSC, रेलवे अगर आ जाएगा तो फिर history, geography, polity, banking, economics का वेटेज कम किया जाएगा, कॉमन चीज रखी जाएगी ना कोई चीज, तो करंट अफेयर का वेटेज बढ़ेगा। आज देखिए तो एसबीआई के एग्जाम हो चाहे कोई भी एग्जाम हो, करंट अफेयर ही डोमिनेट कर रहा है, बैंकिंग कम पूछ रहा है, है ना। तो आप लोग वक्त के हिसाब से नहीं बदलेंगे, अपडेट नहीं होंगे तो भाई साहब बाबा जी बन जाएंगे, नोकिया बन जाएंगे, कंप्यूटर कंपटीशन के किंग होते हुए भी मार्केट से बाहर। क्यों? अपडेट नहीं हुए आप, अपडेट होना बहुत जरूरी है। Commonwealth point of light award दोस्तों किसे मिला है? सैयद उस्मान अजहर मखसूसी को मिला है, क्योंकि ये हैदराबाद में एक ऐसी संस्था चलाते हैं जो कि भूखों को भोजन कराती है। हंगर हैज नो रिलीजन नाम से ये संस्था चलाते हैं। कम से कम हर साल हर धर्म के हर धर्म के 1500 लोगों को कम से कम ये भोजन कराते हैं डेली का। इसलिए इन्हें दोस्तों यहां पे कॉमनवेल्थ ने जो है कि सम्मानित किया है, ये भी बहुत बड़ी बात है। हैदराबाद की जबकि ये संस्था है, भारत ने नहीं इनके ऊपर ध्यान दिया। तो हंगर हैज नो रिलीजन। तो दोस्तों ये जो है सैयद उस्मान अजहर मखसूसी, मैं इनका नाम भूल जाता हूं, अब इनको कैसे याद किया जाए बताओ। अजहर अजहर मत कर जासूसी, अजहर मत कर जासूसी से याद किया जाए तो याद हो जाएगा। मैं बाबा इनका नाम ही भूल जाता हूं। हैदराबाद सब याद रहता है कि हैदराबाद में वर्ल्ड ट्री सिटी बनाया, हैदराबाद को सिटी ऑफ गैस्ट्रोनॉमी चुना यूनेस्को ने, हैदराबाद में अमेजॉन ने जो है सबसे बड़ा कैंपस ओपन किया, भारत डायनामिक्स लिमिटेड हैदराबाद में है, आईआरडीए का हेडक्वार्टर हैदराबाद में, इंश्योरेंस को जो रेगुलेट करती है, एक क्वाइन बनाने वाली टकसाल भी हैदराबाद में है, एक सिक्योरिटी पेपर्स और जुडिशियल पेपर छापने वाला प्रेस भी हैदराबाद में, सब याद रहता है। इनका नाम अजहर मखसूसी का भूल जाते हैं, पता नहीं क्यों भूल जाते हैं। तो दोस्तों यहां पे अगर हम लोग बात करें कि भूख की, तो United Nation World Food Programme को इस बार का क्या मिला है? नोबेल पीस प्राइज मिला है, जो सौ सौ मिलियन लोगों को जिन्होंने 2019 में भोजन कराया था, जिसका हेडक्वार्टर रोम में है। और रोम में ही दोस्तों फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का भी हेडक्वार्टर है। इसी ने इस वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को चलाया। इस ये दोस्तों 16 अक्टूबर 1945 को आई थी, 75 साल इसके पूरे हुए, 75 का सिक्का जारी किया भारत सरकार ने। खैर आते हैं अगले क्वेश्चन पे। कोपा अमेरिका जो है दोस्तों बहुत बड़ा खिताब है फुटबॉल का, 28 साल में किसी टीम ने पहली बार ये जीता है। इस देश का क्या नाम है? इस देश का क्या नाम है? अरे मैथ का कोई क्वेश्चन है का कि समझ में नहीं आ रहा है? एक से एक खलीफा यहां आते हैं, वो खाली बस ये लिखने के लिए कॉपी पेस्ट कर रहा है कि समझ में नहीं आ रहा। कोई तुमको ट्रिग्नोमेट्री का फार्मूला बता रहे हैं कि समझ में नहीं आ रहा। अरे चपड़ गंजू। तो दोस्तों यहां पे अगर देखा जाए तो कोपा अमेरिका कप किसने जीता? अर्जेंटीना ने। लियोन मेसी जब से टीम में आए हैं तब से दोस्तों पहली बार कोई अर्जेंटीना ने कप जीता है। सोचिए, इसके पहले अर्जेंटीना के माराडोना साहब थे, इन्होंने खूब जिताया था। माराडोना साहब के हाथ से एक गोल लग के चली गई थी वर्ल्ड बैंक वर्ल्ड कप के फाइनल में इंग्लैंड के खिलाफ, जिसमें जिसे सेंचुरी का गोल कहा जाता है, शताब्दी का गोल। ये क्वेश्चन अभी पूछा था एग्जाम में कि गोल ऑफ द सेंचुरी किसे कहा जाता है, गोल ऑफ द सेंचुरी किसे कहा जाता है, ठीक है। तो दोस्तों यहां पे अगर देखा जाए Copa America, Copa America Argentina ने जीता फुटबॉल का कप। यूरो कप दोस्तों इटली ने जीता, जहां पे जी ट्वेंटी होने वाला है, जी ट्वेंटी चल रहा है इटली में, ठीक है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस का 121वां मेंबर है, अभी स्वीडन भी जुड़ा है। और दोस्तों एक और कप हुआ था, कोपा हो गया, यूरो हो गया, और एक और कौन कप हुआ था भाई, एक और अभी और कौन कप हुआ था, अरे यूएसए ने जो जीता है, कोका का कफ क्या नाम था उसका, जो यूएसए ने आखिरी मोमेंट पे जीता है, अभी दो तीन दिन पहले की बात है, ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। चलिए फीफा, फीफा में जो है दोस्तों, फीफा में इसका हेडक्वार्टर ज्यूरिख, फीफा में इसका हेडक्वार्टर है ज्यूरिख, और फीफा में भारत की रैंकिंग है 105वीं, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए बहुत बढ़िया। इटली ने किसको हराया? शायद इंग्लैंड को ही हराया क्या इटली ने? कौन सा भारतीय राज्य दोस्तों 2021 से 30 के लिए जनसंख्या नियंत्रण अपनी नीति लेके आया है, जन, जनसंख्या नियंत्रण कानून लेके आया है, नई पॉपुलेशन नीति लेके आया है दोस्तों? 11 जुलाई को, 11 जुलाई को पॉपुलेशन डे मनाते हैं, पॉपुलेशन डे मनाते हैं दोस्तों, ठीक है। पॉपुलेशन में हम दुनिया में दूसरे नंबर पे हैं। और 11 जुलाई को ही सिरिशा बंदला अंतरिक्ष में गई थी दोस्तों, वर्जिन गैलेक्टिक कंपनी के मालिक रिचर्ड ब्रैंसन के साथ। सिरिशा बंदला तीसरी भारतीय मूल की महिला है जो पहुंची हैं, सुनीता विलियम कल्पना चावला के बाद दूसरी भारतीय महिला है, क्योंकि सुनीता विलियम्स तो अमेरिका में ही पैदा हुई थी, कल्पना चावला के बाद ये दूसरी भारतीय महिला है जिसका जन्म इंडिया में हुआ था। कोंका कफ है बिल्कुल जो यूएसए ने जीता है, बिल्कुल बहुत बढ़िया। तो दोस्तों इसका आंसर क्या है? यूपी, उत्तर प्रदेश। दोस्तों उत्तर प्रदेश ने ये कारनामा कर दिखाया है क्योंकि यहीं की पॉपुलेशन सबसे ज्यादा है। जनगणना के आंकड़ों को देखा जाए सन 2011 के आंकड़े को तो भी 19.95 करोड़ है। अगर इसको राष्ट्र घोषित कर दिया जाए तो भारत दुनिया का, मतलब यूपी दुनि, दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा वो बन जाएगा देश पॉपुलेशन के मामले में। चाइना, इंडिया, अमेरिका, इंडोनेशिया, फिर ब्राजील, ब्राजील पांचवें नंबर पे, और ब्राजील की आबादी 18 करोड़ है, यूपी से कम है। यूपी को अगर राष्ट्र घोषित कर दो पांचवें नंबर पे आ जाएगा। इंडोनेशिया दोस्तों सर्वाधिक मुस्लिम आबादी वाला देश है, तो यूपी में ये लाना ही था, यूपी में ये नहीं लाएंगे तो काम चलेगा नहीं। इसीलिए यूपी से जो आईबीपीएस क्लर्क का फॉर्म भरता है वो बेचारा तेज होते हुए भी उसका नहीं होता है। गुजरात महाराष्ट्र से जो भर देते हैं वो उनका कट ऑफ कम जाता है क्योंकि वहां पे भीड़ कम है, इसलिए स्मार्ट सिटी में यूपी ने टॉप किया, बहुत बढ़िया। देखिए अभी देखिए यूपी का सारा स्टैटिक फैक्ट हमारे चैंपियन यहाँ पे आपको भर देंगे। मैं अभी नहीं बताऊंगा यूपी वाला क्योंकि मुझे बहुत कुछ अभी जनसंख्या कानून पे बताना है, इसलिए आज चैंपियंस के लाइव चैट से आप देख लीजिए कि यूपी में क्या क्या हुआ है, मैंने सब पढ़ाया है रोज। तो दोस्तों यहां पे अगर बात की जाए ग्यारह जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस के अवसर पर यहां पर उत्तर प्रदेश की जो कुल प्रजनन दर है वो 2.7 परसेंट है। आदर्श रूप से 2.1 परसेंट से कम होनी चाहिए। प्रजनन दर बहुत ज्यादा है, ठीक है, यानी फर्टिलिटी रेट जिसको कहते हैं वो बहुत ज्यादा है, ठीक है। सभी राज्यों ने कर ली है, बस यूपी बिहार नहीं कर पा रहा है। आबादी पहले ही ज्यादा है तो ये और कंट्रोल नहीं कर पा रहे। तो भैया अब जो है क्या क्या कड़ाई की जा रही है उत्तर प्रदेश में योगी बाबा के द्वारा। इन्होंने कहा कि दो से ज्यादा बच्चे अगर आपके हुए तो सरकारी जितनी भी योजनाएं हैं बंद हो जाएंगी। फ्री में शिक्षा, स्वास्थ्य, जो भी मजे आप कर रहे हो, विधवा पेंशन <laughs> योजना और कौन कौन सा स्कॉलरशिप, सब बंद हो जाएगा। वो जो दो रुपए किलो में गेहूं और तीन रुपए किलो में चावल मिल रहा है, सब बन जाएगा। भैया प्रवीण राजपूत जी प्रणाम। ठीक है, तो यहां पे ये कानून आया है। आइए इस कानून को थोड़ा सा ढंग से देखते हैं कि क्या क्या यहां पे कहा जा रहा है। ठीक है, बाद में इस पेज पे आएंगे, पहले आते हैं यहां कि क्या क्या हाईलाइट है। जो सरकारी इंप्लॉई है अगर वो एक बच्चे के बाद नसबंदी करा लेता है तो उसको दो एडिशनल इंक्रीमेंट मिलेगा, दो पदोन्नति मिल जाएगी, है ना दोस्तों। उसको सब्सिडी रेट पे घर भी मिल जाएगा, ठीक है। उसके जो एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड है, भविष्य निधि है, उसमें दोस्तों उसको जो है तीन परसेंट के बढ़ोतरी भी कर दी जाएगी। बहुत सारी चीजों पे रिबेट भी मिल जाएगा। फ्री हेल्थ केयर इंश्योरेंस मिलेगा, चार एडिशनल इंक्रीमेंट मिलेगा जिनका सिंगल चाइल्ड है, जिनका सिंगल चाइल्ड है। दोस्तों जो राशन कार्ड की लिमिट है वो चार कर दी गई है, यानी दो माँ बाप दो बच्चे। जो आम आदमी अगर कोई भी दो से ज्यादा बच्चे हैं तो वो जिला पंचायत और लोकल बॉडी इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगा, पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगा, ठीक है। जो गरीब घर के माँ बाप हैं, अगर उन्होंने वन चाइल्ड पॉलिसी अपनाई है तो उसके बच्चे को ग्रेजुएशन तक फ्री एजुकेशन दिया जाएगा और उसको सरकारी नौकरी में और एडमिशन में जो है प्रेफरेंस भी दी जाएगी और उसके बच्चे को 20 साल तक का इंश्योरेंस भी दिया जाएगा, ठीक है, क्लियर है। एक संतान जिसकी रहेगी, एक संतान के बाद जिसने नसबंदी करा ली उसको 20 साल तक मुफ्त इलाज। दो से अधिक बच्चे होने पर सरकारी योजना का कोई लाभ नहीं। निकाय और पंचायत चुनाव नहीं लड़ने दिया जाएगा जिसके दो से ज्यादा बच्चे होंगे। राशन कार्ड में चार से अधिक अगर आपके बच्चे हैं तो आप अपना खर्चा खुद उठाइए, आपको सस्ती दरों पे अनाज नहीं मिलेगा।
ठीक है, अब इसके बाद क्या कहा गया है, घर का मालिक अगर सरकारी नौकरी में है और नसबंदी करवा ले तो सरकारी आवासीय योजना में छूट मिलेगा, अतिरिक्त इंक्रीमेंट मिलेगा, प्रमोशन पीएफ में कंट्रीब्यूशन बढ़ जाएगी। दो बच्चे वाले अगर सर, दंपत्ति सरकारी नौकरी में नहीं है तो उन्हें बिजली, पानी, होम लोन आदि में छूट दिया जाएगा। मतलब सब लोग सरकारी नौकरी में थोड़ी है, जो आम लोग हैं उनको बिजली, पानी, होम लोन में छूट दिया जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे एक संतान अगर किसी की है और उसने खुद से अपने से नसबंदी करा ली है तो ऐसे अभिभावकों को 20 साल तक मुफ्त इलाज, शिक्षा, बीमा, शिक्षण संस्था, सरकारी नौकरी पर प्राथमिकता दी जाएगी। ठीक है, चार अतिरिक्त इंक्रीमेंट दिया जाएगा अगर वो गवर्नमेंट जॉब में है। एक जो गरीबी रेखा के नीचे है, बिलो पॉवर्टी लाइन है, अगर एक संतान होने के बाद वो नसबंदी करवा ले जो बहुत गरीब है, तो उसको बेटे के लिए अस्सी हजार रुपए और बेटी के लिए एक लाख रुपए दिया जाएगा। बेटी को बीस हजार रुपए मेकअप करने का अतिरिक्त दिया जाएगा। एक से अधिक शादियां करने वाले दंपतियों के लिए भी खास प्रावधान है, है ना। अगर एक से ज्यादा शादी करने वाले, जो चाहे औरत हो चाहे आदमी हो, अगर औरत है दोनों पति से अगर दो से ज्यादा बच्चे हैं तो उसको भी सारी सुविधाएं छीन ली जाएंगी। ठीक है, और अगर किसी महिला के एक से ज्यादा पति है और पति के एक से ज्यादा महिलाएं हैं तो अगर सबसे गिन लिया जाए दो से ज्यादा बच्चे हैं तो सुविधाओं से वंचित रखा जाए, चुनाव से लड़ने से भी वंचित रखा जाएगा ऐसे लोगों को। ठीक है, क्लियर है। अगर दोस्त अगर ये पता चला कि किसी ने ये नियम तोड़ा है तो उसकी नौकरी अगर लग गई है तो उसकी बर्खास्तगी हो जाएगी, प्रमोशन इंक्रीमेंट रोक दिया जाएगा। ठीक है, लेकिन हाँ किसी का जुड़वा बच्चा है तो उसे छूट दे दी जाएगी। ये कानून आने के समय अगर कोई गर्भवती है तो उसे भी छूट दे दी जाएगी। ठीक है, क्लियर है। तो ये सब दोस्तों यूपी में किया गया है। यूपी की बाकी योजनाओं के बारे में नहीं बताऊंगा अभी, आज यही जानिए। हाँ, एक अभ्योदय योजना यूपी में जरूर चल रही है जिसमें फ्री में कोचिंग जो है कि क्लासेस चला रही है योगी सरकार। चाहे लॉ का आप तैयारी कर रहे हो, आईएएस पीसीएस की, बैंक, SSC, रेलवे की, अभ्योदय योजना में आप जाके आप फ्री कोचिंग कर सकते हैं किसी भी प्राइवेट कोचिंग में जो लिस्टेड है इस योजना के अंतर्गत, अभ्योदय योजना। यूपी में और भी बहुत सारी चीजें हुई हैं, क्या क्या बताया जाए, रोज बता रहा हूं, किसी और दिन बाकी बताऊंगा। आज यूपी में ज्यादा चर्चा हो चुकी है। One Mumbai metro card launch करने के लिए किस बैंक ने मुंबई मेट्रो और मास्टर कार्ड के साथ भागीदारी की है? One Mumbai metro card, master card को दोस्तों बैन कर दिया है, रिस्ट्रिक्ट कर दिया है आरबीआई ने। मास्टर कार्ड जिस अमेरिका की कंपनी है जिसके हेड थे अजय पाल सिंह बंगा, अब मा, माइकल माइबाश हो गए हैं। मास्टर कार्ड ने पिछले साल टीम कैशलेस इंडिया चलाया था, महेंद्र सिंह धोनी को ब्रांड एम्बेसडर बनाया था। अमेरिकन कंपनी है। एलआईसी में क्वेश्चन पूछा था, एक ही शिफ्ट में दोनों क्वेश्चन। इस बार मास्टर कार्ड को बैन कर दिया गया है कि ये डेटा लीक करता है, डेटा स्टोरेज इसका भारत के बाहर है, जिसकी वजह से इसे बोला गया है कि तुम अब नया डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड नहीं इश्यू करोगे। खैर ये तो दूसरी न्यूज हो गई। ये जो है दोस्तों one Mumbai metro card launch करने के लिए किस बैंक ने दोस्तों ये शुरू किया है वन मुंबई मेट्रो कार्ड? तो दोस्तों ये शुरू किया है एक्सिस बैंक ने। किसने? एक्सिस बैंक ने। एक्सिस बैंक ने एक अभियान चलाया दोस्तों वियर एंड पे का, जिसमें वो बैंड लगा करके आप पेमेंट कर दो, वॉच पहन के पेमेंट कर दो, कीरिंग के थ्रू पेमेंट कर दो, डेबिट कार्ड निकालने की जरूरत ही नहीं है। एक्सिस बैंक की मदर कंपनी है UTI, unit trust of India, जो म्यूचुअल फंड की भारत की पहली कंपनी है जिसने भारत में म्यूचुअल फंड लॉन्च किया था। कंपनी में म्यूचुअल फंड, और म्यूचुअल फंड किस बैंक ने पहली बार लॉन्च किया था तो वो एसबीआई है। यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया, आज भी एक्सिस बैंक का पुराना नाम यूटीआई बैंक ही था, ठीक है। एक्सिस बैंक का हेडक्वार्टर मुंबई में है, 1993 में ये आई थी दोस्तों, और अमिताभ चौधरी इसके हेड हैं, अमिताभ चौधरी इसके हेड हैं। और एक्सिस बैंक ने व्हाट्सएप बैंकिंग में, व्हाट्सएप बैंकिंग में दोस्तों 10 लाख कस्टमर जोड़ लिए हैं, 1 मिलियन कस्टमर जो है इसने दोस्तों व्हाट्सएप बैंकिंग में जोड़ लिए हैं। ये ऐसा करने वाला ये पहला बैंक है एक्सिस बैंक। व्हाट्सएप को 2014 में फेसबुक ने खरीद लिया था, तब से इन दोनों का हेडक्वार्टर मेलो पार्क में है, कैलिफोर्निया में। व्हाट्सएप के ग्रीवियंस ऑफिसर परेश लाल हैं, शिकायत अधिकारी, और फेसबुक के हैं स्फूर्ति प्रिया। हुआ यूं कि नए IT कानून के तहत 50 लाख से जिसके 50 लाख से ज्यादा जिसके भी सब्सक्राइबर होंगे उनको शिकायत अधिकारी बनाना होगा। ट्विटर ने नहीं बनाया था, विवाद हुआ, रविशंकर प्रसाद की जगह अश्विनी वैष्णव आए, बोले मानना पड़ेगा IT minister बनके। विनय प्रकाश को ट्विटर को भी बनाना पड़ा। खैर व्हाट्सएप के हेड will Cathcart हैं दोस्तों, याद रखेंगे will Cathcart. अगला प्रश्न है यहां पे, फैन मैन जी कह रहे हैं सर जी आपकी जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है, आप लोग पढ़ाते हैं तो मन खुश हो जाता है, आप लोग मन से पढ़ाते हैं। भाई मन से आप लोग पढ़ते हैं इसलिए आपको लगता है कि मन से पढ़ा रहे हैं ना। बहुत सारे ऐसे चिरकुट भी यहाँ पे आते हैं जो केवल कमी निकालने में परेशान रहते हैं, जो कमियां ढूंढते हैं। आप अपने अंदर कमियां ढूंढो, जिंदगी में बहुत आगे जाओ। आप मन से पढ़ रहे हो, ये आपकी काबिलियत है। मेरी क्या है, मेरी को तो जितना इंफॉर्मेशन है दे दो, दिल खोल के देता हूं मैं।
जितना मुझे याद रहता है सब देता हूं। इससे आप, इससे आपका फायदा से ज्यादा मेरा फायदा होता है, मुझे चीजें याद रहती हैं क्योंकि सरस्वती बांटने से बढ़ती है। मैं इस मंत्र पे चलता हूं कि विद्या बांटने से बढ़ती है, मां की कृपा इसीलिए रहती है। बस दोस्त आपको मिल जाती है और आपका सिलेक्शन हो जाता है, हमारा रोजी रोटी चल जाता है, बस इतना ही है और कुछ नहीं है। आरबीआई ने बैंक से 31 दिसंबर तक अनिवार्य रूप से किस बेंचमार्क दर को समाप्त करने के लिए कहा है? RBI has asked the bank to phase out which benchmark rate mandatorily by 31st December. दोस्तों, जब एक बैंक दूसरे बैंक को लोन देता है या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को लोन देता है तो जीरो से एक दिन का जो लोन देता है उसे हम कहते हैं कॉल मनी। Call money. जो दो से चौदह दिन का लोन दिया जाता है दोस्तों उसे कहते हैं नोटिस मनी, नोटिस मनी। और जो चौदह दिन से ज्यादा का लोन दिया जाता है मेरे भाई, चौदह दिन से ज्यादा का लोन दिया जाता है उसे कहते हैं टर्म मनी। क्या कहते हैं? Term money. क्लियर है? बात समझ में आ रही है? क्लियर? अब दोस्तों यहां पे समझना कि कॉल मनी जो एक से जीरो से एक दिन के लिए दिया जाता है इसे ओवरनाइट मनी कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? ओवरनाइट लोन, ओवरनाइट लोन कहते हैं। ये चौबीस घंटे तक का ही लोन होता है। ये सब लोन के रेट ऑफ इंटरेस्ट जो डिसाइड होते थे वो लंदन इंटरबैंक ऑफर रेट से डिसाइड होते थे। अगर इंटरनेशनली लोन दिया जा रहा है तो लंदन इंटरबैंक ऑफर रेट से इस बेंचमार्क का पालन करते थे बैंक्स, और अगर भारत में बैंक आपस में कर रहे होते थे तो मीबोर से करते थे, Mumbai interbank offer rate. Interbank का मतलब एक बैंक दूसरे बैंक से, इंटरनेशनल का मतलब एक देश दूसरे देश से, इंटरबैंक का मतलब एक बैंक दूसरे बैंक से, इंटरनेट का मतलब एक नेट दूसरे नेट से जुड़ रहा है, ठीक है। तो इंटरबैंक ऑफर रेट दोस्तों मीबोर, इंटरबैंक ऑफर रेट। तो ये लिबोर वाला बेंचमार्क दोस्तों आरबीआई ने कह दिया बैंकों को इसका यूज मत करो, इकतीस दिसंबर तक का लास्ट जो है ये दे दिया है, ठीक है। क्लियर है, समझ गए? चलिए बहुत बढ़िया। तो अब दोस्तों यहां पे बढ़िया आरबीआई ने बैंकों को और अन्य फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से कह दिया है कि लंदन इंटरबैंक ऑफर रेट का यूज करना बंद कर दीजिए। आरबीआई ने बैंकों को इकतीस दिसंबर तक का एक टाइम दिया है कि वैकल्पिक रेफरेंस रेट को किसी और ऑप्शन को चुन लीजिए, लिबोर की जगह किसी और ऑप्शन को चुन लीजिए, ठीक है। क्लियर है?
भावेश राठौड़ कह रहे सर आप दिन भर पढ़ाते रहते हैं तो मैम आप पर गुस्सा नहीं करती? अब इसका क्या जवाब दिया जाए? काम करने से जो औरत गुस्सा करे तो फिर वो आपकी हितकारी कहाँ है? फिर वो अपनी भी हितकारी नहीं है। ये जो लाली बिंदिया लिपस्टिक आएगी ये कहाँ से आएगी? जब मैं दिन भर काम करूंगा तभी तो आएगी। इस दुनिया में कौन है जो दिन भर खट नहीं रहा, दिन भर मेहनत नहीं कर रहा? दोस्तों यही तो 2017 में ट्वीट किया था नीरज चोपड़ा ने कि अगर मेहनत करने पे आपको थकान नहीं लग रही है, दिन भर काम करना आपकी हैबिट बन गया है, तो आपको इतिहास रचने से कोई रोक नहीं सकता। आप इतिहास रचने वाले हो दोस्तों, ये बात याद रखिए। तो जिंदगी में एक सफल लोगों से सीखा जाता है। अब्दुल कलाम साहब ने कहा था जिंदगी में वो काम करो जो आपको अच्छा लगता है, जो आपको पसंद है। अगर आप वो काम करोगे तो जिंदगी में कभी सुबह उठ के आपको आ, काम पे नहीं जाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आपको मजा आता है उस काम में। तो मुझे मजा आता है, मुझे मजा आता है। कोई नहीं कहता कि सुबेरे चार बजे उठ के करंट अफेयर बनाओ और छह बजे पहली क्लास ले लो। हमें Unacademy भी नहीं कहती ना कोई कहता है। कल संडे को बारह बजे पढ़ा रहा हूं, किसी ने नहीं कहा है। सब कहते हैं संडे को आराम करो। मैं क्यों पढ़ा रहा हूं? मुझे अच्छा लगता है, मुझे अच्छा लगता है मेरे बच्चे सेलेक्ट होते हैं उस दिन मुझे बहुत अच्छा लगता है। किसी के घर में कोई जो है कि अंधी बच्ची जो है, कोई ब्लाइंड बच्ची, नाम था नूतन सिंह, उसके उसकी नौकरी लग गई। उस दिन दिल को बड़ा सुकून मिला था कि यार चलो कुछ ऐसा काम कर रहे हैं, किसी की जिंदगी बदल दी है, तो अच्छा लगता है। ये जो काम अच्छा लगता है उसमें बीबी बोले चाहे कोई बोले, दुनिया बोले, क्या करोगे। और बीबी नहीं बोलती भाई, उसको पैसे से मतलब होता है, ठीक है। काम करने से पैसा आना चाहिए, फेमस हो, आपकी प्रसिद्धि बढ़े, आपकी सिद्धि बढ़े, बीबी खुश, बीबी का भी तो नाम रोशन हो रहा है, उसको भी तो तुम्हारे आदमी का फोटो देखते हैं, तुम्हारी आदमी को जो वीडियो देखते हैं, बड़ा बढ़िया पढ़ाते हैं, तो उसको भी तो मजा आता है ये सब में, है। किस राज्य की बीमा कंपनी के आईपीओ से पहले कार्यकारी अध्यक्ष के बजाय एमडी और सीईओ होंगे? Which state run insurance company to have MD and CEO instead of executive chairman ahead of its IPO? बताओ, समझ गए दोस्तों? देखो, जब आपको आईपीओ लाना होगा, आईपीओ का मतलब होता है initial public offering, initial public offering यानी कि शेयर में आने वाले हो तो आपको इंटरनेशनल रूल्स मानने पड़ेंगे।
एलआईसी इसका आंसर है जिसका आईपीओ आने वाला है। अब एलआईसी का जब आईपीओ आने वाला है तो इसको सारे रूल्स फॉलो करने होंगे सेबी वाले। अभी तक सेबी के नियम ये फॉलो नहीं करता था। हर क्वार्टरली रिपोर्ट सारी भारत की कंपनियां देती हैं अपनी रिपोर्ट, एलआईसी नहीं देता था क्योंकि वो था ही नहीं शेयर मार्केट में, तो क्यों बात मानेगा तुम्हारी। तो अब ये आईपीओ आ ही इसीलिए रहा है कि एलआईसी की ट्रांसपेरेंसी बढ़ जाए। तो अब दोस्तों उसको सारे नियम फॉलो करने हैं, तो इसीलिए अब वो जो है इस पोस्ट को जो है अपनाएगा, ठीक है। अभी तक इसके जो पोस्ट का नाम हुआ करता था वो क्या होता था, चेयरमैन। चेयरमैन चेयरमैन कौन है दोस्तों एलआईसी के? एम आर कुमार हैं। कौन है एलआईसी के चेयरमैन? एम आर कुमार हैं, ठीक है। और मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है दोस्तों? मैनेजिंग डायरेक्टर अभी मैंने आपको पढ़ाया था, मिनी आईपे, मिनी आईपे हैं दोस्तों, ठीक है। एलआईसी 1 सितंबर 1956 को आई थी। 243 कंपनियों को मर्ज करके दोस्तों, सोचो एक दो कंपनी को, छह कंपनी को मर्ज करके एसबीआई का भी 2017 में 50 ग्लोबल कंपनियों में पहुंच गई। ये 243, 243 कंपनियों को मर्ज करके ये बनी थी एलआईसी। भारत की एकमात्र सरकारी कंपनी है, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। इसने दोस्तों आनंदम नाम से एक ऑनलाइन फॉर्म जो है एजेंटों के भरने के लिए भी एक फॉर्म का बनाया है, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। Tenth third strongest in world and tenth most valuable brand है, शिवानी बता रही है। Very good very good very good. तो चलिए दोस्तों एलआईसी पे बहुत बात होगी। एलआईसी का आईपीओ आएगा तो दुनिया का सबसे बड़ा आईपीओ कहा जाएगा इसको, दुनिया का सबसे बड़ा आईपीओ इसे कहा जाएगा दोस्तों, ठीक है, क्लियर है। जिंदगी के साथ भी जिंदगी के बाद भी, योग क्षेम ब्रह्म में हम, बहुत सारे इसकी टैगलाइन है भाई। दोस्तों जीआई यानी ग्लोबल इंडिकेशन, भौगोलिक संकेतक सर्टिफाइड जैस्मिन फ्लावर कहां का फ्लावर है जिसे दोस्तों अभी एक्सपोर्ट किया जा रहा है? दोस्तों ये जो जैस्मिन है ये दोस्तों कहां की है जिसे एक्सपोर्ट किया गया? कहां एक्सपोर्ट किया गया? इसको जब चमेली का फूल बोलते हैं तो कैसा लगता है? कहां राजा भोज, कहां गंगू तेली, चमेली के छछुंदर के सर पे न रखो चमेली। तो दोस्तों लेकिन जैस्मिन बोलते ही कितना अच्छा, हाँ हाँ जैस्मिन। तो दोस्तों इसका नाम मदुरई जैस्मिन है। पहले चमेली का फूल बोला जाता था, अब बोला जाता है मदुरई जैस्मिन, है ना। पहले चमेली का तेल बोला जाता था तो कोई नहीं लगाता था, अब बोला जाता है जैस्मिन ऑयल। तो अब जैस्मिन ऑयल सब लोग लगाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये मदुरई कहां पे है दोस्तों? ये तमिलनाडु में है। और बिल्कुल सही कहा, तमिलनाडु फॉरेन टूरिस्टों को अट्रैक्ट करने में नंबर वन पे है। तमिलनाडु में 69 ईयर के उम्र में दोस्तों मुख्यमंत्री बने हैं अभी कौन? करुणानिधि के लड़के, क्या नाम है? स्टालिन, ठीक है।
पहला जीआई टैग दार्जिलिंग की चाय को मिला था, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। तमिलनाडु दोस्तों की राजधानी चेन्नई है, यहां पे ओला कंपनी दुनिया की सबसे बड़ी फैक्ट्री ओपन कर रही है स्कूटर की। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है। ओला इंडियन कंपनी है, भावेश अग्रवाल की। दोस्तों टाटा ने यहां पे मोबाइल फैक्ट्री शुरू कर दी है, टाटा भी मोबाइल में आ रहा है इसका मतलब। रेडमी ने अपनी टेलीविजन वाली स्टिक की एक कंपनी यहाँ पे एक फैक्ट्री डाली है, है ना। चेन्नई कन्याकुमारी इकोनॉमिक कॉरिडोर यहाँ पे बन रहा है दोस्तों, जिसको Asian development bank, world bank दोनों ने फाइनेंस किया हुआ है। तमिलनाडु में दोस्तों मलाई वाले जितने नेशनल पार्क हैं दोनों यहाँ पे हैं, अन्नामलाई और मुडुमलाई, ठीक है। इंदिरा गांधी नेशनल पार्क यहाँ पे है दोस्तों, गुंडी नेशनल पार्क यहाँ पे है, गल्फ ऑफ मन्नार, मन्नार की खाड़ी नेशनल पार्क भी यहीं पे है। गल्फ ऑफ मन्नार, मन्नार की खाड़ी नेशनल पार्क यहीं पे है। और मुकुर्थी नेशनल पार्क भी यहीं पे है, मुकुर्थी नेशनल पार्क भी यहीं पे है, है ना। अब आप सोचोगे कि सर को याद कैसे है, तो सर कोई ऐसे नहीं है, सर ने कहानी से बना के याद रखा हुआ है। कुछ भी मिस होता है तो वो कहानी पढ़ लेते हैं, याद हो जाता है। जैसे पलानी हिल्स भूल गया था, मुकुर्थी भूल गया, कहानी को याद किया, याद आ गया। कैसे? इंदिरा गांधी, इंदिरा गुंडी पलानी हिल्स में, पलानी हिल्स में मलाई खा रही थी, मलाई खा रही थी, मलाई से अन्ना मलाई, मुडुमलाई। गल्फ वालों ने मांगा तो मुकर गई, गल्फ वालों ने मांगा तो मुकर गई। तो इंदिरा गांधी पलानी हिल्स में मलाई खा रही थी, गल्फ वालों ने मांगा तो मुकर गई। याद हो गया सारा का सारा, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलो आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों ये जो मदुरई जैस्मिन है, अन्य पारंपरिक फूल जैसे बटन गुलाब, लिली, चमंथी, मैरीगोल्ड को तमिलनाडु से यूएसए एंड यूएई यानी अमेरिका और संयुक्त अरब अमीरात, यूनाइटेड अरब अमीरात में एक्सपोर्ट किया गया है। दोस्तों ये इस समय काम दिया गया है कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्ट्री को कि एक्सपोर्ट को बढ़ाओ। ये मिनिस्ट्री दोस्तों पीयूष गोयल जी के पास है। तो दोस्तों लग रहा है कि यहाँ पे नेट चला गया था, नेट का भी मन नहीं था कि और पढ़ा जाए, वरना मैं बहुत कुछ बता रहा था, लेकिन आप लोग रिफ्रेश कर लो, ठीक है।
तो बस मैं अब बाय बाय बोलने के लिए आया हूँ, है ना। बाय बाय बोलने के लिए इसलिए आया हूँ कि लग रहा है नेट भी नहीं चाह रहा है कि हम लोग अब पढ़ाई आगे करें। तो चलो टाइम भी हो गया है, ठीक है। तो आज का session यहीं पे रखते हैं। सारा चीज पढ़ा दिए थे ना, कुछ बचा नहीं था। कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्टर कौन है? पीयूष गोयल जी हैं। तो पीयूष गोयल जी जो है शानदार काम कर रहे हैं। अब एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए इनको कहा जा रहा है। करंट अकाउंट सरप्लस सत्रह साल में पहली बार प्लस में है, वरना हम चालू खाता घाटे में ही जीवन जी रहे थे। करंट अकाउंट सरप्लस हुआ है जीरो पॉइंट नाइन परसेंट, तो इन्हीं सब प्रयासों की वजह से हुआ है, हम जो एक्सपोर्ट कर रहे हैं। इसीलिए रेलवे मिनिस्ट्री का काम इनसे बोल के कि भैया आप मत करो, आप कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्ट्री संभालो, टेक्सटाइल मिनिस्ट्री भी दे देते हैं आपको, एक्सपोर्ट आगे बढ़ाओ। तो चलो दोस्तों आज का session यहीं रखते हैं, ठीक है। आज का session यहीं पे रखते हैं। और ऐसे भी आधे बच्चे चले जा चुके हैं नेट की खराबी की वजह से, ठीक है। तो चलो सभी मोलक्कियों को बाय बाय, है ना। सभी जो है मेरे जो है ऋण में दबते चले जा रहे हो, गुरु के ऋण में, तो सब मेरे मोलक्की हो गए तुम लोग, ठीक है। Okay bye bye, thank you so much, शुक्रिया, धन्यवाद, bye bye, take care, good night, love you. कल बारह बजे ऐप पे आ जाइएगा वीकली करंट अफेयर पढ़ने के लिए। ऐप पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। कल बारह बजे मैं वीकली करंट अफेयर पढ़ाऊंगा, सब लोग टाइम से आ जाइएगा। Thank you Kajal, thank you सभी लोगों को मेरी तारीफ करने के लिए। ऐसे ही तारीफ करते रहोगे जो लोग जो है उसको जो है मैं उसका नाम लूँगा, है ना। मैं भी तो बहुत स्वार्थी हूँ। देखिए नेहा ने तारीफ की है, बहुत बढ़िया, सब ने thank you बोला। दीक्षा, शिवानी, काजल, भावेश, है ना, सचिन, सब सब मेरे हीरो हैं। मोहन, दीक्षा, अवधेश, काजल, दशरथ, सब मेरे हीरो हैं सब। चलो okay, bye bye, take care, good night. Monday को मिलते हैं सुबह कल, लेकिन ऐप पे आ जाना सब लोग वीकली करंट अफेयर पढ़ने के लिए। पोल से होगा, बहुत मजा आएगा, फ्री स्पेशल क्लास है, Unacademy ऐप डाउनलोड कर लेना सब लोग। ओके चलो संतानवे लाइक हो गया, सब लोग हंड्रेड लाइक कर दो। शिवानी कह रही है हंड्रेड लाइक्स कर दीजिए सब लोग, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, ओके बाय बाय, टेक।